हेलो स्टूडेंट्स तो स्वागत है आप सबका आज की क्लास में। तो हम परसेंटेज शुरू करने जा रहे हैं। परसेंटेज को हम हिंदी में प्रतिशत भी बोलते हैं तो परसेंटेजेस प्रतिशतता, ठीक है। तो स्टूडेंट्स मेरा ये मानना है कि हम कोई रियल लाइफ एग्जांपल, आम ज़िंदगी का कोई एग्जांपल से अगर कोई चीज़ों को समझेंगे तो वो अच्छे से समझ में आती है। तो आइए मैं आपको कुछ एग्जांपल्स दे के थोड़ा बताता हूँ कि परसेंटेजेस का या परसेंटेज का मतलब क्या होता है, ठीक है, प्रतिशत निकालने का क्या मतलब होता है। तो आइए देखते हैं। तो स्टूडेंट्स मान लीजिए ये हमारे पास एक पानी की बोतल है, ठीक है, एक लीटर की, और ये जो है आधी भरी हुई है, ठीक है, आधी आधा खाली है और आधे में पानी भरा हुआ है, ठीक है, हाफ फिल्ड वाटर बॉटल है ये, आधी भरी पानी की बोतल। अब मान लीजिए आमतौर पे एक बोतल का वॉल्यूम कितना होता है, एक लीटर, ठीक है, तो ये पूरी बोतल जो है वो एक लीटर की है, और अब क्योंकि आधा पानी भरा हुआ है उसमें तो मतलब आधा लीटर पानी भरा हुआ है, है ना, यही मतलब हुआ है ना। तो आइए ये भी हम लिख लेते हैं, ठीक है। अब इस पूरे बोतल का जो वॉल्यूम है वो हम मान लेते हैं वन लीटर। तो स्टूडेंट्स मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है, कोई भी लिक्विड या तरल पदार्थ हो तो उसका वॉल्यूम, उसका आयतन जो है वो लीटर में नापा जाता है, ठीक है। तो जो पूरी बोतल है, पूरी की पूरी बोतल, ठीक है, उसका जो वॉल्यूम है वन लीटर, ठीक है, एक लीटर। लेकिन तो पानी तो आधा भरा हुआ है, तो तो जो है पानी का वॉल्यूम कितना होगा, एक बटे दो लीटर, यानी कि जीरो पॉइंट फाइव लीटर, ठीक है। पानी इतना भरा हुआ है और पूरी बोतल में जगह है एक लीटर, जिसमें से आधा, ठीक है, पानी भरा हुआ है। अब परसेंटेज हम देखते हैं क्या चीज होती है। परसेंटेज आपको बस देखना होता है, कोई भी चीज हो ना, जैसे यहाँ पे एक लीटर बोतल में पानी आधा भरा है, तो आपको वो सोचना पड़ता है कि सौ में कितना पानी भरा होगा, ठीक है। जब आप सौ में करके सोचते हैं तो वो परसेंटेज निकल जाता है, बस यही है आसान सा, ठीक है। जब एक लीटर में शून्य दशमलव पांच लीटर पानी होगा तो मान लीजिए ये बोतल सौ लीटर की होती, ठीक है, तो सौ में कितना पानी भरा होता, पचास लीटर, है ना, तो इसलिए पचास परसेंट हो गया, ठीक है। ठीक है, अगर हम सौ के रिलेटिव अगर सोचेंगे, ठीक है, हर चीज सौ में करके सोचनी होती है परसेंटेज में, ठीक है स्टूडेंट्स, बस यही है, बहुत ही आसान काम है, बहुत ही आसान सा कंसेप्ट है। कोई भी चीज हो, कोई भी मात्रा हो, आप बस सौ में करके देख लीजिए, ठीक है।
कि कितना होता वो, ठीक है। जब एक लीटर के में पॉइंट फाइव लीटर पानी भरा है, आधा पानी भरा है, तो अगर बोत, बोतल की जो पूरी वॉल्यूम सौ होती, ठीक है, तो पानी कितना भरा होता, पचास भरा होता, ठीक है। तो यही होता है, तो पचास परसेंट निकल के आ गया, तो मतलब कि पानी कितना भरा था, पचास परसेंट, क्योंकि हमने सौ में करके सोचा ना, कोई भी चीज को सौ में करके सोच लिया और फिर देख लिया सौ के हिसाब से कितना आ रहा है, वो पचास आ रहा है, तो यही हो गया, ये जो पचास यहाँ पे है, ठीक है, यही परसेंटेज हो गया, ठीक है। तो परसेंटेज ऑफ वाटर फिल्ड कितना हो गया, फिफ्टी परसेंट, ठीक है। तो परसेंटेज ऑफ वाटर फिल्ड कितना हो गया, पचास परसेंट, ठीक है। भरे हुए पानी का प्रतिशत हो गया पचास प्रतिशत। ये सिंबल होता है स्टूडेंट्स परसेंटेज का। तो बस आपको कोई भी चीज का सौ में करके सोच लेना है, सौ में इमेजिन करना है, अपने दिमाग में सोचना है कि भैया ये, ये जो है अगर मैं सौ में करके लेता, ठीक है, तो सौ में कितना क्या होता, ठीक है, तो वहीं से परसेंटेज आता है, ठीक है। ये मैं आपको थोड़ा कंसेप्ट समझा रहा हूँ क्योंकि थोड़ा आपको समझ में भी आना चाहिए परसेंटेज का मतलब। आगे तो हम जाहिर सी बात है फॉर्मूला वगैरह तो करेंगे ही, लेकिन थोड़ा आपको मीनिंग भी पता होना चाहिए परसेंटेज की। अब एक और एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, दूसरा उदाहरण लेते हैं, यही परसेंटेज को समझने की कोशिश करते हैं कि क्या होता है परसेंटेज। तो मान लीजिए ये एक प्लेट में चावल है, ठीक है, राइस है, जो चावल जो हम खाते हैं, ठीक है। तो ये जो है 200 ग्राम राइस है, 200 ग्राम चावल है ये, ठीक है। अब मान लीजिए ये किसी बच्चे को दिया खाने को, ये पूरा 200 ग्राम चावल, ठीक है। तो बच्चे ने जो चावल खाया, राइस ईटन, ठीक है, मान लीजिए 160 ग्राम खाया, ठीक है, 160 ग्राम, पूरे उसको 200 ग्राम दिए थे, लेकिन उस बच्चे ने 160 ग्राम खा लिया, ठीक है। तो कितना छोड़ दिया होगा, ठीक है, लेफ्ट कितना कर दिया, छोड़ दिया 40 ग्राम, जाहिर सी बातें है ना, क्योंकि पूरे तो 200 थे ना, तो 160 खा लिया और 40 छोड़ दिया उस बच्चे ने, ठीक है, प्लेट में ही रह, रह गया वो, ठीक है, और 160 खा लिया। तो अब हम अगर परसेंटेज निकालें, how much percentage of rice was eaten, ठीक है, कितना प्रतिशत चावल खाया, ठीक है, ये अगर हम देखेंगे तो हमें वही, जैसे कि मैंने बताया था, हमें 100 में करके सोचना पड़ेगा कि मान लीजिए उसे 100 ग्राम चावल दिया होगा, दिया होता तो वो कितना खाता, ठीक है। हमेशा परसेंटेज में 100 के रिलेटिव सोचना पड़ता है। हालाँकि असलियत में तो 200 ग्राम दिया था, जिसमें से उस बच्चे ने 160 ग्राम खाया, ठीक है, लेकिन आपको 100 में करके सोचना है, ठीक है, कि मान लीजिए उसे 100 ग्राम दिया होता तो वो कितना खाता।
ठीक है? तो आपको सौ में करके सोचना है कि मान लीजिए उस बच्चे को सौ ग्राम ही दिया था तो जब 200 में वो 160 160 ग्राम खा लेता है तो 100 ग्राम में कितना खा पाता वो बच्चा? 80 ग्राम, है ना? आधा हो जाता है इसका, है ना? तो यही यही जो 80 आया, यही परसेंटेज हो गया। ठीक है? ये जो 80 ग्राम आ गया, ठीक है? तो हमने 100 में करके देख लिया, ठीक है? बस आपको ये चीज इमेजिन करनी होती है, 100 ग्राम में कितना हो पाता। आपको असलियत में उस बच्चे को नहीं देना है 100 ग्राम चावल खाने को, ठीक है? असलियत में तो आपने 200 ग्राम दिया और जिसमें से बच्चे ने 160 खाया, 160 ग्राम। अब आपको 100 में सोच के देखना है, ठीक है, कि भैया अगर ये 100 ग्राम होता तो क्या हो पाता उस केस में 80 ग्राम आधा, क्योंकि 100 आधा है ना 200 का, तो इसलिए बच्चा भी वो आधा ही खाता, ठीक है, 80 ग्राम। असलियत में नहीं खाता वो बच्चा, बस आपको सोच के ऐसे देखना होता है, 100 में करके सोचना होता है। तो यही जो है परसेंटेज होता है, 80 जो है वो परसेंटेज निकल के आ गया। अगर हम पूछेंगे how much percentage of rice eaten, तो वो 80% निकल के आएगा, 80%, ठीक है। तो 80% ये हमने कैसे निकाला, वही हमेशा 100 में करके आपको सोचना होता है, ठीक है। असलियत में जो भी हो, असलियत में जो भी हो आपको 100 में करके इमेजिन करना हो, हो, होता है, ठीक है। तो ये तो परसेंटेज ऑफ राइस ईटन आ गया कि कितना उस बच्चे ने खाया। अगर मैं यही पूछ लूँ how much percentage rice जो है, कितना प्रतिशत चावल उसने छोड़ दिया, तो वो क्या होगा, फिर से आपको वही 100 में करके सोचना पड़ेगा। जब वो 200 में 40 छोड़ देता है तो 100 ग्राम में वो कितना छोड़ देगा, 20 ग्राम छोड़ देगा। तो यही 20 जो है वो परसेंटेज ऑफ लेफ्ट राइस हो गया, ठीक है। तो जितना चावल छोड़ दिया वही आपको 100 में करके सोचना है। असलियत में तो उस बच्चे ने 40 ग्राम छोड़ा था, 200 में से 40 ग्राम, तो 100 ग्राम में कितना छोड़े, छोड़ा होता उसने, 20 ग्राम, ठीक है। तो, तो यही 20 जो है वही प्रतिशत हो गया, परसेंटेज हो गया। तो स्टूडेंट्स हम और आगे देखते हैं। मान लीजिए ये एक फ्रैक्शन दिया है, ठीक है, दो बटे पाँच, ठीक है। तो अब ये अगर हम देखें कि ये कितना परसेंटेज हुआ, how much percentage it is, ठीक है, ये कितना प्रतिशत है, ठीक है। तो आइए देखते हैं, पहले मतलब हम थोड़ा सोच के करते हैं कि इसका मतलब क्या होगा, ठीक है। ये जो परसेंटेज हम आगे फॉर्मूला से तो जल्दी जल्दी फटाफट निकाल ही लेंगे, लेकिन थोड़ा हमें पता भी होना चाहिए, ठीक है, थोड़ी उसको समझ में भी आना चाहिए कि आखिर ये कोई भी ये फ्रैक्शन या कोई भी फ्रैक्शन लिखा हो तो उसका परसेंटेज निकालने का मतलब क्या होता है।
तो मैंने आपको वैसे ही बताया था कि सौ के रिलेटिव आपको सोचना पड़ता है, सौ के संदर्भ में सोचना पड़ता है। तो आप इसको ऐसा सोचिए, दो बटे पाँच का मतलब क्या हुआ? टू बाई फाइव का मतलब क्या हुआ कि पाँच अगर कुछ है तो उसमें से दो दो आ रहा है ऊपर, ठीक है? ठीक है, पाँच अगर कोई चीज टोटल है, कोई कुल पाँच चीज है, तो उस कुल पाँच में से हम दो चीज को उठा रहे हैं या दो चीज को देख रहे हैं, ठीक है? ये मतलब होता है फ्रैक्शन का, ठीक है? दो बटे पाँच का ये मतलब होता है। तो आपको वही सौ के संदर्भ में सोचना है, आपको सोचना है कि अगर नीचे सौ होता तो ऊपर क्या होता फिर, ठीक है? जब पाँच में पाँच पाँच जब नीचे है तब तो ऊपर दो आ रहा है, तो अगर नीचे अगर सौ होता, ठीक है, हम पाँच को सौ कैसे बना सकते हैं? जब पाँच को गुणा कर दें बीस से, ठीक है, जब हम पाँच को बीस से गुणा कर देंगे तो नीचे सौ आ जाएगा, तो ऊपर भी बीस से गुणा कर दीजिए, तो दो को भी बीस से गुणा कर दीजिए तो चालीस आ जाएगा, तो इसलिए ये पूरा चालीस परसेंट हुआ, ठीक है। आइए मैं इसको थोड़ा और अच्छे से लिख के बताता हूँ। तो हमारे पास दो बटे पाँच था, तो हमने वही सौ के संदर्भ में सोचना है, सौ के रिलेटिव में सोचना है कि भाई जब पाँच में से हम पाँच जब है तब ऊपर दो आ रहा है, तब नीचे अगर सौ होगा तो ऊपर कितना आएगा? तो नीचे सौ करने के लिए आपको बीस से ऊपर नीचे गुणा करना पड़ेगा, ठीक है, तभी तो नीचे सौ बनेगा। बीस से गुणा क्यों किया? ताकि नीचे सौ बने, ठीक है। तो अब यहाँ पे नीचे सौ आ गया, तो उसी रेशियो में, उसी प्रपोर्शन में ऊपर कभी बीस से गुणा करके ऊपर भी चालीस आ गया। तो अब हमें यहाँ पे साफ साफ दिख रहा है, ठीक है, कि जब नीचे सौ होगा पूरा तब ऊपर चालीस आएगा, ठीक है। तो ये जो पूरा फ्रैक्शन है, ये इसका मतलब क्या हुआ कि ये चालीस परसेंट है, ठीक है। तो ये जो है चालीस परसेंट हो गया। ये कहाँ से हमने देखा? ये चालीस, ये यहाँ से ऊपर देखा, ठीक है। जब नीचे पूरे सौ में कितना आ रहा है, चालीस होके आ रहा है, तो भाई जब जो चीज सौ में करके हम देखते हैं तो वही प्रतिशत कहलाता है। तो इसलिए दो बटे पांच कितना प्रतिशत हुआ, चालीस प्रतिशत, फोर्टी परसेंट हुआ, ठीक है, दो बटे दो बटे पांच। ये तो मैंने आपको एक आ, मतलब एक कंसेप्चुअल तरीका बता दिया। अब हम देखेंगे फटाफट हम कैसे कैलकुलेट करते हैं परसेंटेज, ठीक है। आपको इतना लंबा नहीं सोचना है एग्जाम में, परीक्षा में आपको बहुत ही सिंपल करना होता है। जब कोई भी फ्रैक्शन दिया होता है आपको बहुत ही आसानी से मैं बताता हूँ कैसे कैलकुलेट किया जा सकता है परसेंटेज, ठीक है? तो मान लीजिए ये क्वेश्चन अब हम फिर से करते हैं। अब जो मैं तरीका बता रहा हूँ ये आपको एग्जाम और परीक्षा में इस्तेमाल करना है। इससे पहले जो भी बता रहा था वो तो बस आपको थोड़ा समझने के लिए कि परसेंटेज प्रतिशत का मतलब क्या होता है, ठीक है। अब से जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो जो है वो आपको याद रखना है, ठीक है। एग्जाम्स और परीक्षा में यही स्टेप्स फॉलो करने हैं। तो देखिए ये दो बटे पांच दिया है ना, तो बस आपको दो बटे पांच को सौ से गुणा करना होता है और परसेंटेज निकल के आ जाता है, ठीक है। तो बस कोई भी फ्रैक्शन आपको दिया हो, कोई ऊपर कुछ लिखा हुआ और नीचे कुछ है लिखा हुआ, तो बस आपको सौ से गुणा करना है और ये आ, करके आप जब इसे सॉल्व करेंगे तो ये चालीस परसेंट आ गया, ठीक है। तो ये है शॉर्टकट तरीका परसेंटेज निकालने का। तो स्टूडेंट्स अभी अभी हमने देखा कि हम हमें कोई नंबर दिया हो, कोई संख्या दी हो, ठीक है, और उसे हमें परसेंटेज प्रतिशत में अगर बदलना होता है तो उसे उस संख्या को मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करना होता है, सौ से गुणा करना होता है, ठीक है। तो अभी हमने देखा था हमारे पास संख्या थी दो बटे पांच, तो उसको कन्वर्ट करने के लिए सौ से हमें गुणा करना पड़ा दो बटे पांच को, तभी हमारे पास चालीस प्रतिशत आया था। अभी जस्ट कुछ देर पहले किया था हमने, ठीक है। तो ये अभी हमने देखा था दो बटे पांच था हमारे पास, तो ये संख्या थी, ठीक है, दो बटे पांच संख्या थी। तो इसको प्रतिशत परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए हमें सौ से गुणा करना होता है, ठीक है। तो दो बटे पांच को सौ से गुणा कर दिया, सौ से मल्टीप्लाई कर दिया, तो जो नंबर आता है वो परसेंटेज होता है। ये तो बस एक एग्जाम्पल है, आप कुछ भी एग्जाम्पल ले सकते हैं। मान लीजिए आपके पास हो सात बटे नौ, ठीक है, सात ऊपर और नीचे नौ, तो उसका परसेंटेज निकालने के लिए सात बटे नौ को सौ से गुणा कर दीजिए, ठीक है। तो ये एक चीज हो गई। अब जाहिर सी बात है जब हम उल्टा करेंगे, परसेंटेज से अगर हम संख्या निकालेंगे तो यहाँ पर तो मल्टीप्लाई कर रहे थे सौ से, ठीक है, तो उसमें डिवाइड करेंगे, विभाजन करेंगे, ठीक है। तो आइए वो भी एग्जाम्पल देखते हैं, ठीक है। तो हमारे पास मान लीजिए अब परसेंटेज है, प्रतिशत की वैल्यू दी हुई है, ठीक है, और उसे हमें नंबर या संख्या में कन्वर्ट करना है, तो हमें डिवाइड बाय हंड्रेड करना पड़ता है, सौ से विभाजित करना होता है, ठीक है। तो जैसे कि एग्जांपल लेते हैं, ठीक है। तो मान लीजिए यहाँ पे हमारे पास पंद्रह परसेंट है, ठीक है। तो हमने क्या किया, इसको अब ये प्रतिशत में दिया हुआ है, इसको अब साधारण नंबर या संख्या में बदलने के लिए डिवाइड बाय हंड्रेड कर दिया, सौ से विभाजन कर दिया, तो पंद्रह बटे सौ जीरो पॉइंट वन फाइव, ठीक है, ये आ गया, ठीक है। तो ये स्टूडेंट्स आपको याद रखना है, ये जो दोनों चीजें मैंने बताई हैं आपको, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये तो परसेंटेज में हर जगह ही लगना है करीब करीब।
तो आपको एक बार मैं फिर से बता दूँ, जब साधारण संख्या दी हो, ठीक है, तो सौ से गुणा करके प्रतिशत निकल जाता है, परसेंटेज निकल जाता है और सिंबल या या फिर चिन्ह भी आ जाता है ये प्रतिशत का, ठीक है। तो यहाँ पर तो प्रतिशत का सिंबल नहीं था ना, तो यहाँ पे सौ से गुणा करने के बाद ये प्रतिशत का सिंबल या चिन्ह भी आ जाता है। और जब हम उल्टा करते हैं, जब हमारे पास प्रतिशत दिया हो चिन्ह के साथ, ठीक है, तो हम हम जब साधारण संख्या या नंबर में जब हम कन्वर्ट करते हैं तो ये चिन्ह चला जाता है, ये परसेंटेज का सिंबल चला जाता है। तो सिर्फ हमारे पास पंद्रह बटे सौ, सौ से डिवाइड करना होता है, तो ये ऐसे करके आ जाता है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स ये मैंने थोड़ा छोटा करके ये साइड में लिख दिया है, ठीक है, जो अभी हमने समझा था नॉर्मल संख्या से प्रतिशत में कैसे बदलते हैं, और फिर अगर प्रतिशत दिया हो, परसेंटेज दिया हो परसेंटेज साइन के साथ, तो उसे हम साधारण संख्या या नॉर्मल जो नंबर है उसमें कैसे बदलते हैं, ठीक है। तो आइए कुछ हम एग्जाम्पल्स देख लेते हैं, ठीक है, कॉमन एग्जाम्पल्स, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पे हम देख रहे हैं चालीस चालीस परसेंट बराबर दो बटे पाँच, ठीक है। तो ये वाला तो हमने यहाँ पे कर ही लिया है, ठीक है। तो वैसे ही है कि अगर आपको परसेंटेज से संख्या में जाना हो तो आपको ये करना होता है, डिवाइड बाई हंड्रेड करना होता है, विभाजन करना होता है, ठीक है। तो 40 परसेंट से दो बटे पाँच में अगर हमें जाना है, 40 परसेंट हमें दिया है और इसका संख्या, इसका नंबर निकालना है, तो 40 बटे सौ कर देना होगा और परसेंटेज का चिन्ह हट जाएगा, ठीक है। वैसे ही ये चार परसेंट है, तो चार परसेंट से अगर हम करेंगे, ठीक है, चार परसेंट जो है ये परसेंटेज में दिया है, तो ये नीचे वाली चीज हमें करनी पड़ेगी, परसेंटेज से हमें नंबर में जाना है, तो चार को चार के नीचे सौ लिख देना होगा, चार बटे सौ कर देना होगा, तो हमें वन बाई ट्वेंटी फाइव मिल जाएगा और ये परसेंटेज का सिंबल हट जाएगा। ऐसे ही पचास परसेंट हो जाएगा, पाँच परसेंट, ठीक है। तो ये जो है sixty six two by three percent अगर हम करेंगे तो ये टू बाई थ्री आएगा। ये अभी मैं करके आपको दिखाऊँगा, ठीक है, ये वाला, ठीक है। और ये दोनों करते हैं, ठीक है, ये दोनों मैं आपको करके दिखाता हूँ। पहले की six one by four percent is equal to one by sixteen, ये वाली चीज, ठीक है, ये वाली चीज अभी हम, ये मैं आपके सामने करता हूँ। Six one by four percent जो है वो वन बाई सिक्सटीन होता है, तो आइए इसे करते हैं, ठीक है। तो हमें सिक्स वन बाई फोर दिया है, तो स्टूडेंट्स ये जो चीज होती है इसको हम और सिंप्लीफाई अगर हम करें, ठीक है, तो ये कैसे करना होता है? चार को छः से गुणा करना होता है तो four into six twenty four और फिर ऊपर जो लिखा है उसका प्लस करना पड़ता है, ठीक है? तो four into six twenty four और ऊपर प्लस वन कर देना है हमें, ठीक है? तो ट्वेंटी फाइव हो गया, four into six twenty four हो गया और फिर twenty four plus one twenty five, ठीक है? तो ये ट्वेंटी फाइव बाई फोर हो गया स्टूडेंट्स, ठीक है? तो ये पच्चीस बटे चार हो गया और प्रतिशत का जो चिन्ह है वो तो साथ में आ ही जाएगा, ठीक है? परसेंटेज का जो सिंबल है वो भी साथ में आ गया। तो अब इसको हम देखते हैं, ठीक है, ट्वेंटी फाइव बाई फोर। तो अब हम परसेंटेज से हमें नंबर निकालना है, ठीक है? तो क्या करना पड़ता है स्टूडेंट्स, डिवाइड बाई हंड्रेड करना पड़ता है, डिवाइड बाई हंड्रेड बटे सौ करना पड़ता है। तो ट्वेंटी फाइव बाई फोर है, इसको अब हम डिवाइड बाई हंड्रेड करेंगे। तो क्योंकि अब हमने परसेंटेज से नंबर में कन्वर्ट कर दिया है, डिवाइड बाई हंड्रेड कर दिया है, ठीक है, नीचे हंड्रेड आ गया, तो अब ये प्रतिशत का चिन्ह हट जाएगा, ये परसेंटेज का सिंबल अब हट जाएगा। तो अब ये है हमारे पास, ठीक है, नीचे जो है फोर इंटू हंड्रेड है, ठीक है, और ऊपर जो है वो ट्वेंटी फाइव है। तो हम जानते हैं ट्वेंटी फाइव को चार से मल्टीप्लाई करने से सौ आ जाता है, ठीक है, तो ट्वेंटी फाइव से कट जाएगा सौ, ठीक है, तो twenty five into four hundred होता है। तो नीचे जो है फोर और फोर बच जाएँगे, ऊपर जो है वन रह जाएगा, तो वन अपॉन सिक्सटीन, एक बटे सोलह हो जाएगा ये, ठीक है। तो twenty five into one twenty five, ऊपर वन रह गया, और twenty five into four hundred, नीचे फोर रह गया, ठीक है। तो one by four into four जो कि वन बाई सिक्सटीन होता है, ठीक है। तो ये जो परसेंटेज था six one by four percent को हमने नंबर में कन्वर्ट कर लिया, संख्या में कन्वर्ट कर लिया, और इसीलिए परसेंटेज का अब चिन्ह हट गया है। यहाँ पे अब हमें परसेंटेज का, प्रतिशत का चिन्ह नहीं लगाना है, परसेंटेज का सिंबल नहीं लगाना है। आइए अब sixty six two by three percent देखते हैं। तो sixty six two by three percent है यहाँ पे, तो हम सिक्सटी सिक्स को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री इंटू सिक्सटी सिक्स, तो थ्री इंटू सिक्सटी सिक्स करेंगे तो वन नाइन्टी एट होगा, और फिर ऊपर में दो है तो दो जोड़ देना होता है, तो one ninety eight plus two two hundred, तो ये टू हंड्रेड बटे थ्री होगा, टू हंड्रेड बाई थ्री, ठीक है। तो ये आ गया हमारे पास two hundred by three percent, percent तो साथ में लगता हुआ आ ही रहा है। अब स्टूडेंट्स ये हमारे पास अब परसेंटेज है, इसे हम, हमें अब साधारण नंबर या सरल संख्या में कन्वर्ट करना है, ठीक है, मतलब परसेंटेज का सिंबल अब हटाना है, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, डिवाइड बाई हंड्रेड बटे सौ करना पड़ेगा, ठीक है। तो इस पूरी चीज को अब हम डिवाइड बाई हंड्रेड करेंगे।
ठीक है तो अब हमारे पास ये आ गया, ठीक है, और अब यहाँ से ये परसेंटेज का सिंबल हट जाएगा, ठीक है, चिन्ह हट जाएगा प्रतिशत का। तो अब ये सौ के दो ज़ीरो और ऊपर दो सौ के दो ज़ीरो ये कट हो जाएँगे तो हमारे पास दो बटे तीन बच जाएगा। ठीक है तो ये हमारे पास आ गया। तो हमने ये जो परसेंटेज था sixty six two by three percent को हमने सरल संख्या में नॉर्मल एक नंबर में कन्वर्ट कर दिया जो कि दो बटे तीन है। तो अभी हमने जस्ट अभी अभी हमने दो एग्जाम्पल किए जिसमें हम परसेंटेज को नंबर में कन्वर्ट कर रहे थे, लेकिन अब एक एग्जाम्पल करते हैं जिसमें हम नंबर से परसेंटेज में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। तो मान लीजिए ये वाला एग्जाम्पल लेते हैं हम, ठीक है, ये वाला। तो हम वन बाई सिक्स को ये वन बाई सिक्स को लेते हैं। वन बाई सिक्स जो है इधर, ये एक नॉर्मल नंबर है, इसको हम अब प्रतिशत में बदलेंगे, ठीक है, परसेंटेज में चेंज करेंगे वन बाई सिक्स को इसमें, और देखेंगे कि यही वैल्यू आती है या नहीं, ठीक है, ये हम चेक करेंगे। तो स्टूडेंट्स ये है हमारे पास वन बाई सिक्स, ये इसके साथ प्रतिशत का चिन्ह नहीं है, परसेंटेज का सिंबल नहीं है, तो हम जो है ये ऊपर वाली बात कर रहे हैं, ठीक है। हमारे पास ये नंबर दिया हुआ है, ठीक है, नॉर्मल एक संख्या दी हुई है, और इसे हम अभी परसेंटेज में बदलेंगे। तो उसके लिए क्या करना होता है स्टूडेंट्स, बहुत ही सिंपल है, आपको बस मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करना है, ठीक है, सौ से गुणा करना है। तो इस चीज को बस सौ से गुणा करना है आपको, ठीक है। तो सौ से गुणा कर दिया, तो जैसे ही हमने सौ से गुणा कर दिया तो मतलब ये प्रतिशत का चिन्ह आ जाएगा, ठीक है। मतलब अब ये जो चीज़ है ये एक परसेंटेज वाली चीज़ हो गई। अब कोई नहीं, आपको रफ कॉलम में सौ बटे छः करना है, ठीक है। तो सौ बटे छः, इससे पहले ये और थोड़ा सा सिंप्लीफाई हो सकता है, दो से हम ऊपर नीचे काट सकते हैं, दो को पचास से मल्टीप्लाई करके सौ आता है और टू इंटू थ्री सिक्स होता है, ठीक है। तो पचास बटे तीन हो जाएगा, पचास बटे तीन प्रतिशत हो जाएगा हमारे पास, ठीक है। पचास बटे तीन प्रतिशत हो गया, जो कि सोलह दो बटे तीन प्रतिशत हम लिख सकते हैं। तो हमने ये जो नॉर्मल नंबर था बिना प्रतिशत के, उसे हमने प्रतिशत में बदल दिया है, ठीक है। हमने जो है परसेंटेज में कन्वर्ट कर दिया, तो हम देख रहे हैं कि हाँ भाई यही सेम वैल्यू है, ठीक है। तो तो स्टूडेंट्स आपको बस ये दो चीज़ें अलग-अलग याद रखनी है, ठीक है। जब हम नंबर से परसेंटेज में कन्वर्ट करते हैं तो सौ से गुणा करते हैं, और जब हम परसेंटेज से नंबर में कन्वर्ट करते हैं तो सौ से विभाजन करते हैं, ठीक है। और ऊपर वाले केस में जब हम परसेंटेज में कन्वर्ट कर लेते हैं तो परसेंटेज का सिंबल आ जाता है, चिन्ह आ जाता है, ठीक है, जैसे कि इस वाले एग्जाम्पल में आ गया, ठीक है। हम नॉर्मल नंबर से परसेंटेज में कन्वर्ट कर रहे थे तो ये प्रतिशत का चिन्ह आ गया, सिंबल आ गया। और जब हम परसेंटेज से नंबर में कन्वर्ट करते हैं तो सौ से विभाजन करते हैं तो ये सिंबल भी चला जाता है, ठीक है, ये परसेंटेज भी चला जाता है। तो स्टूडेंट्स मैं कहूँगा कि ये जो सारे एग्जाम्पल दिए हैं ये आप प्रैक्टिस करें अपने कॉपी में, ठीक है, एक एक को करके देखें कि सही वैल्यूज आ रही है या नहीं। आपको दोनों चीज़ करनी है, राइट वाली चीज़ को लेफ्ट में भी कन्वर्ट करके चेक करके देखना है और लेफ्ट वाली चीज़ को राइट में भी कन्वर्ट करके चेक करके देखना है। तो ये सबके लिए आप कर पा रहे हैं या नहीं, ये आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा।